Earth Education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे कोशिका एसके साझड़ की, SK jha sir की बुक की, साइंस की बुक की, biology का ये है series chapter number 2 cell का पार्ट 2। यदि इस चैनल पर आप लोग पहली बार विजिट किए हैं तो पार्ट 1 को प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कोशिका भित्ति। अब बात करेंगे सेल वॉल का। सेल वॉल होता क्या है? सेल वॉल यह सेलुलोज का बना होता है, याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कोशिका भित्ति जो होती है सेलुलोज का बना होता है। यह केवल पादप कोशिका में पाया जाता है। यह कोशिका निश्चित आकार प्रदान करता है। याद रखिएगा कोशिका भित्ति जो होता है केवल पादप कोशिका में ही पाया जाता है और यह कोशिका का आकार जो होता है निश्चित आकार प्रदान करता है। अब दूसरा बात करेंगे हम लोग कोशिका झिल्ली की। कोशिका झिल्ली होता क्या है, आइए हम लोग बात करते हैं, एक एक को डिस्कशन करेंगे और इसका एमसीक्यू भी हम लोग लगाएंगे। यह पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है, जबकि कोशिका भित्ति सिर्फ पादप कोशिका में पाया जाता है, लेकिन कोशिका झिल्ली पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है। जंतु कोशिका चारों तरफ अत्यंत महीन पारदर्शक एवं अर्धपारगम्य यानी सेमी परमेबल झिल्ली से घिरी होती है, इसे कोशिका झिल्ली कहते हैं। अब आगे हम लोग देखते हैं, यह है कोशिका की संरचना, पादप कोशिका और यह है जंतु कोशिका की। अब बात करेंगे, कहा जाता है कोशिका झिल्ली के बाहरी तथा भीतरी परत पर प्रोटीन एवं मध्यवर्ती परत फास्फोलिपिड की बनी होती है। किसकी बनी होती है? फास्फोलिपिड की बनी होती है। कोशिका झिल्ली का प्रमुख कार्य। अब कोशिका झिल्ली का जो प्रमुख कार्य होगा, कोशिका के भीतर से बाहर जाने वाले पदार्थ का चयन करना। कोशिका झिल्ली का जो मुख्य काम होगा, कोशिका के भीतर बाहर जाने वाले पदार्थ का चयन करना। कोशिका के अंदर एक गाढ़ा रंगीन पारभासी एवं लल लसलसा वजन युक्त पदार्थ होता है, जिसे जीव द्रव कहा जाता है। जीव द्रव कोशिका के अंदर दो भागों में बांटा जाता है, एक होता है केंद्रक और दूसरा होता है कोशिका द्रव। अब केंद्रक को सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे, न्यूक्लियस। ये काफी इंपॉर्टेंट है। न्यूक्लियस कहते किसको?
यह पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है। इसकी खोज रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा की गई। यह कोशिका का मुख्य भाग होता है। इसमें डीएनए अर्थात डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड तथा आरएनए राइबो न्यूक्लिक एसिड और गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम पाए जाते हैं। यह कोशिकीय गतिविधियों को संचालित एवं नियंत्रित करता है। इसके मुख्य चार भाग हैं: केंद्र, कला, केंद्रक द्रव, केंद्रिका तथा क्रोमेटिन धागे। अब बात करेंगे हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया की। चौथा है माइटोकॉन्ड्रिया। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है माइटोकॉन्ड्रिया। इससे बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। ये पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका दोनों में पाए जाते हैं। याद रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया जो है पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है। इसकी खोज 1880 ईस्वी में कोलकर के द्वारा की गई। 1880 से 90 ईस्वी में अल्टमैन ने इसे बायोब्लास्ट कहा, किंतु माइटोकॉन्ड्रिया का नाम सी बेनेडा ने अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में रखा। यह कोशिका दर में पाया जाता है। अब बात करें माइटोकॉन्ड्रिया की, तो माइटोकॉन्ड्रिया पादप और जंतु दोनों में पाया जाता है और माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका दर में पाए जाने वाली ये गोलाकार अथवा सूत्राकार रचनाएं होती है। माइटोकॉन्ड्रिया का आकार अगर है तो वो गोलाकार होता है अथवा सूत्राकार होती है। माइटोकॉन्ड्रिया दोहरी झिल्ली से घिरी होती है। इस उभारों को क्रिस्टी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह भी कहा जाता है। पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ऊर्जा गृह माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं क्योंकि यह ऊर्जा उत्पन्न करता है। माइटोकॉन्ड्रिया में कोशिका श्वसन से संबंधित कार्य एटीपी का निर्माण एवं भोजन का ऑक्सीकरण होता है। याद रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी का निर्माण होता है और भोजन का ऑक्सीकरण होता है और यह पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है। और यह कहाँ पाया जाता है? कोशिका दर में पाया जाता है। याद रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका दर में पाया जाता है और इसका आकार गोलाकार अथवा सूत्राकार रचना की होती है। अब आगे हम लोग लवक की पढ़ेंगे, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। प्लास्टिड, यह सिर्फ पादप कोशिकाओं में एक अन्य प्रकार की रचना पाई जाती है जिसे लवक कहते हैं। ये लवक केवल पौधे में पाए जाते हैं और तीन प्रकार के होते हैं। पहला हरित लवक, दूसरा अवर्णी लवक और तीसरा, अब देखिए, और तीसरा है वर्णी लवक। देखिए, हरित लवक जो होता है जिसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, ये हरे रंग के होते हैं क्योंकि इसके अंदर हरे रंग का पदार्थ पर्णहरित क्लोरोफिल होता है। किस कारण से होता है? इसके पर्णहरित जो होता है क्लोरोफिल होता है। इसी कारण से पौधे कुछ भाग तथा पत्तियां हरे दिखाई देते हैं। किस कारण से? हरित लवक के कारण, यानी क्लोरोफिल के कारण। अब है अवर्णी लवक। अवर्णी लवक क्या है? ये क्वेश्चन भी पूछ चुका है। ये रंगहीन लवक होते हैं। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि इसमें से अवर्णी लवक कौन से हैं। और पौधे के उन भागों को कोशिकाओं में पाए जाते हैं जो प्रकाश से वंचित रहते हैं, अर्थात जिसको प्रकाश नहीं मिल पाता। जैसे कि क्या होगा, वृक्ष का जड़, जहाँ की प्रकाश सूर्य का नहीं मिल पाएगा, क्योंकि जड़ क्या होता है, भूमि के अंदर होते हैं, भूमिगत तनों में ये स्टार्च के रूप में भोजन करते हैं। और किस रूप में जड़ भोजन करते हैं? स्टार्च के रूप में भोजन करते हैं। ये क्या होता है? अवर्णी लवक होता है। अवर्णी लवक कहने का मतलब इसमें कोई रंग नहीं होता, जबकि इसके ठीक विपरीत क्लोरोफिल के कारण पत्तियां का रंग हरी होती है। अब हम बात करेंगे वर्णी लवक की, यानी क्लोरोप्लास्ट की। ये रंगीन लवक होते हैं जो प्रायः लाल, पीले, नारंगी होते हैं। ये पौधे को रंगीन भागों में जैसे पुष्पों की पंखुड़ियों तथा फलों की भित्ति में पाए जाते हैं। क्या? वर्णी लवक। अब है गोल्जी काय। गोल्जी बॉडी इसको भी कहते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों आप लोग याद रखिएगा ताकि कोई भी अगर ऑप्शन मिले एग्जाम में तो वो ना छूटे। अब गोल्जी बॉडी, गोल्जी काय, इसकी खोज कैमिली गोल्गियो के द्वारा की गई। यह पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया था वैसे गोल्जी काय भी है, पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है। याद रखिएगा। डिक्टोयोसोम, डिक्टोयोसोम भी कहते हैं गोल्जी काय को। याद रखिएगा, ये ऑप्शन दे सकता है गोल्जी काय, यानी अगर क्वेश्चन का लेवल तो बढ़ेगा ही, गोल्जी काय के जगह अगर ऑप्शन में डिक, डिक्टोसोम भी दे दिया जाए तो वो भी आंसर होगा। याद रखिएगा आप लोग। गोल्जी काय को डिक्टोसोम भी कहते हैं। इसका मुख्य कार्य होता है कोशिका भित्ति एवं और सेल प्लेट का निर्माण करना। क्या होता है? कोशिका प्लेट का निर्माण करना। इसमें वसा तथा प्रोटीन अधिक होते हैं। किसमें वसा और प्रोटीन अधिक होते हैं? गोल्जी बॉडी अर्थात डिक्टोसोम। डिक्टोसोम का कार्य होता है कोशिका भित्ति और सेल प्लेट का निर्माण करना। इसमें वसा प्रोटीन अधिक होते हैं लेकिन राइबोसोम का अभाव होता है। गोल्जी बॉडी में क्या होता है? राइबोसोम का क्या होता है? अभाव होता है। याद रखिएगा, डिक्टोसोम में जो होता है राइबोसोम का अभाव होता है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे लाइसोसोम, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। लाइसोसोम यह सिर्फ जंतु कोशिका में पाया जाता है। इसकी खोज डी डूबे के द्वारा की गई। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जा चुका है कि लाइसोसोम की खोज किस वैज्ञानिक के द्वारा की गई, तो क्या हो जाएगा? डी डूबे के द्वारा की गई थी। ये सूक्ष्म एवं गोल इकहरी झिल्ली घिरी थैली जैसी रचना होती है होती है। इसके अंदर विकर पाए जाते हैं। विकर जीवधारियों में पाए जाने वाले विशेष उत्प्रेरण होते हैं जो जैविक क्रियाओं की गति बढ़ाने एवं लाइसोसोम में पाए जाने वाला विकर विघटनाकर होते हैं। विभिन्न पदार्थों का पाचन करते हैं। इसमें बहुत से हानिकारक अम्लीय अपघटन एंजाइम पाए जाते हैं, अतः इसे आत्महत्या की थैली कहते हैं। सुसाइड बैग किसे कहते हैं? लाइसोसोम को। आत्महत्या की थैली किसको कहते हैं? लाइसोसोम को। याद रखिएगा आप लोग। अब है राइबोसोम, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। यह पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में भी पाई जाती है और इसकी खोज याद रखिएगा प्लेट के द्वारा की गई। यह सबसे छोटा कोशिकांग है। सबसे छोटा कोशिकांग राइबोसोम, याद रखिएगा, सबसे छोटा कोशिकांग राइबोसोम। राइबोन्यूक्लिक एसिड अर्थात आरएनए नामक अम्ल एवं प्रोटीन से बने होते हैं क्या? राइबोसोम। इसमें डीएनए नहीं आरएनए होता है, याद रखिएगा आप लोग। ये प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान प्रदान करते हैं, अतः इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। प्रोटीन की फैक्ट्री किसको कहते हैं? राइबोसोम को। याद रखिएगा, प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम। इसका मुख्य कार्य है प्रोटीन का संश्लेषण करना। किसका? राइबोसोम का काम है प्रोटीन का संश्लेषण करना। अब हम लोग आगे देखते हैं, कुछ थोड़ा सा बचा है, वीडियो लंबा होगा तो उसके लिए टेंशन नहीं लीजिए, एग्जाम बहुत नज़दीक है इसलिए ज़रूरी है। अब तारकाय, यहाँ से भी अब एसएससी, आरबी, rrc, ntpc में सवाल आ रहे हैं। इसको कहते हैं सेंट्रोसोम, याद रखिएगा सेंट्रोसोम या तार तारकाय। आप लोग को अगर इंग्लिश याद रहता है तो बहुत ही अच्छी। यह सिर्फ जंतु कोशिका में पाए जाते हैं। इसकी खोज बोवरी के द्वारा की गई। यह कोशिका विभाजन की क्रिया में सहायता सहायक होता है। यह केंद्रक के समीप पाए जाने वाली रचनाएं हैं जो दो बेलनाकार रचनाओं से निर्मित होते हैं जिन्हें तारकेंद्र कहते हैं। प्रत्येक तारकेंद्र एक महीन स्वच्छ आवरण सेंट्रोफेयर में लिपटा रहता है। सेंट्रोफेयर का मुख्य कार्य कोशिका के विभाजन के समय तुर्क तंतु बनाना है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में सेंट्रोसोम का अभाव होता है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में याद रखिएगा सेंट्रोसोम का क्या होता है? अभाव होता है। अब हम लोग बात करेंगे क्रोमोसोम की, यानी गुणसूत्र की। इसकी खोज वेल्टर फ्लेमिंग के द्वारा की गई अठारह सौ बिरासी ईस्वी में। धागे सदृश संरचना होती है जो कि यूकैरियोटिक कोशिका के केंद्रक में पाई जाती है। यह डीएनए और हिस्टोप्रोटीन की बनी होती है। यहाँ गुणसूत्र क्या की बनी होती है? डीएनए और हिस्टो हिस्टोप्रोटीन की बनी होती है। ठीक है, और वहीं अगर बात करें तारकाय की तो उसमें क्या पाया जाता है? ठीक है, डीएनए हिस्टोप्रोटीन के रूप में बनी होती है। ऊपर जो दाने के समान संरचना पाई जाती है उन्हें हम जीन की मान मान सकते हैं। गुणसूत्र में पाए जाने वाले न्यूक्लिक अम्ल को जीवन की सारी जानकारी छुपी होती है। ठीक है, मुख्य रूप से न्यूक्लिक अम्ल, लिपिड और <clears throat> यह जानकारी कोड अनुवांशिक कोड के रूप में होती है। न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार के होते हैं, डीएनए और आरएनए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोनों न्यूक्लियोटाइड नाइट्रोजन युक्त क्षार, नाइट्रोजन युक्त क्षार प्लस डीऑक्सीराइबोज या राइबोज शर्करा एवं फास्फेट समूह PO4 द्वारा आपस में जुड़ी रहती है। न्यूक्लिक अम्ल में पाए जाने वाले बंध आकर्षण बल फास्फोडाइएस्टर बंध कहते हैं। न्यूक्लिक एसिड में जो पाए पाए जाने वाला जो अम्ल है वो होता है फास्फोडाइएस्टर बंध। अब है डीएनए की बात करेंगे। डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल अर्थात डीएनए, यह अम्ल हमारे लक्षणों की एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाने का कार्य करती है, अर्थात जेनेटिक इसको कहते हैं। यह अम्ल हमारा अनुवांशिक पदार्थ जेनेटिक मटेरियल है। इस अम्ल को डीऑक्सीराइबोज शर्करा और चार नाइट्रोजन युक्त क्षार, याद रखिएगा कितने, चार नाइट्रोजन युक्त क्षार, दो प्यूरिन एडिनिन और दो गुआनिन। ये भी क्वेश्चन पूछा है, कितने एडिनिन, दो प्यूरिन एडिनिन और दो गुआनिन एवं गुआनिन, याद रखिएगा, तथा दो पैरामिडिन थायमिन एवं साइटोसिन होते हैं। डीएनए द्विरज्जुक प्रतिरूप की खोज वाट्स एवं क्रिक नाम की थी। ठीक है, किसने की थी? द्विरुजिक प्रतिरूप। डीएनए के द्विरुजिक, डीएनए की खोज नहीं दिया हुआ है, याद रखिएगा। डीएनए की खोज फ्रेसर मीसर के द्वारा की गई थी। यहाँ क्या कह रहा है, डीएनए के द्विरुजिक प्रतिरूप की खोज वाट्स एवं क्रिक नामक वैज्ञानिक ने की थी, जिस जिसके लिए उन्हें उन्नीस सौ तिरपन में नोबेल पुरस्कार दिया गया। डीएनए का जो द्विकुंडली रूप हो जो होता है उस उसको छाप के द्वारा प्रस्तुत करने के लिए, प्रतिरूप करने के लिए वाट्स एंड क्रिक को डीएनए की खोज नहीं है, ये डीएनए की खोज मीसर ने की थी, याद रखिएगा। इसके लिए उन्हें उन्नीस सौ तिरपन में नोबेल पुरस्कार दिया गया।
इसके अनुसार डीएनए का व्यास होता है 20 एंगस्ट्रॉम तथा एक टर्न की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम होता है। प्रत्येक टर्न में 10 न्यूक्लियोटाइड होते हैं। एडेनिन थायमीन के साथ double hydrogen bond A equal to T तथा साइटोसिन ग्वानिन के साथ ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं। देख लीजिए ये ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड बना हुआ। अब डीएनए फिंगरप्रिंट की बात करेंगे, ठीक है। अब डीएनए फिंगरप्रिंट, किसी जीव या व्यक्ति के डीएनए में उपस्थित क्षार का क्रम निश्चित होता है, जिसके द्वारा उस जीव या व्यक्ति का लक्षण निर्धारित होता है। डीएनए के इसी निश्चित क्रम को डीएनए का फिंगरप्रिंट कहते हैं। अब डीएनए फिंगरप्रिंट है क्या, इसकी खोज किसने की थी? डीएनए फिंगरप्रिंट एलेक जेफ्रेज के द्वारा की गई थी। डीएनए की खोज किसने की थी? फ्रेसर मीसर ने। और डीएनए की द्विकेंद्रीय संरचना की खोज किसने की थी? वाटसन क्रिक ने। और डीएनए फिंगरप्रिंट की खोज किसने की? एलेक जेफरेज के द्वारा की गई। भारत में डीएनए फिंगरप्रिंट टेस्ट लाने का श्रेय लालजी सिंह है। भारत में अगर जो पूछ लिया डीएनए फिंगरप्रिंट टेस्ट लाने का श्रेय किसे जाता है, तो डॉक्टर लालजी सिंह को जाता है। डीएनए फिंगरप्रिंट टेस्ट संस्थान हैदराबाद, चंडीगढ़, लखनऊ इत्यादि स्थानों पर है। अब थोड़ा सा बचा है। यदि इस चैनल पर आप लोग पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत ही कम बचा हुआ है। यहाँ से देखिए ऑब्जेक्टिव है, वहाँ ऑब्जेक्टिव है। अब डीएनए फिंगरप्रिंट की उपयोगिता क्या है? अपराधी का पता लगाने के लिए, खोए माता पिता के संतान का पता लगाने के लिए, संपत्ति विवाद का निपटारा के लिए, अनुवांशिक रोग का इलाज के लिए और पराजीनी फसल का निर्माण में। ठीक है, अब आरएनए राइबोन्यूक्लिक अम्ल पढ़ेंगे। डीएनए समाप्त हुआ, आरएनए। यह अम्ल केवल कुछ विषाणुओं का ही अनुवांशिक पदार्थ होता है। हमारे शरीर में यह डीएनए की सूचनाओं को डिकोड करने एवं सूचनाओं को आगे क्रियान्वित करने का कार्य करता है कौन? आरएनए। यह क्या होता है? विषाणुओं को अनुवांशिक पदार्थ होता है। ठीक है, यह हमारे शरीर में डीएनए की सूचनाओं को डिकोड करने के लिए, डीएनए जो सूचना भेजता है उसको डिकोड करने का काम आरएनए का है। इस सूचना से ही हमारे शरीर में प्रोटीन की संश्लेषण होती है। इस अम्ल को राइबोज शर्करा चार नाइट्रोजन युक्त क्षार होते हैं। यहाँ डीएनए की थायमीन क्षार की जगह यूरेसिल नामक क्षार होता है, जबकि अन्य क्षार समान होते हैं।
दोनों न्यूक्लिक अम्ल अम्लों को हम जैविक अणुओं को श्रेणी में रखते हैं। दूसरे जैविक अणु प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन होते हैं। आरएनए तीन प्रकार के होते हैं, याद रखिएगा। एमआरएनए, ये भी क्वेश्चन पूछ चुका है, टीआरएनए और आरआरएनए। अब तीनों को हम बार बार इसे पढ़ेंगे। एमआरएनए क्या है? ये अमीनो एसिड का निश्चित क्रय बनाता है, यानी अमीनो अम्ल का निश्चित क्रय कौन बनाता है? एमआरएनए। और टीआरएनए जो है यह अमीनो अम्ल को राइबोसोम तक पहुंचाने का कार्य करता है टीआरएनए। आरएनए तीन प्रकार का होता है। ये क्या करता है? डीएनए की जो सूचना भेजता है उसको डिकोड करने का काम आरएनए का है। आरएनए तीन प्रकार का होता है, एमआरएनए, टीआरएनए, आरआरएनए। पहला जो एमआरएनए जो होता है अमीनो अम्ल को निश्चित क्रम में बनाता है, और टीआरएनए का काम है अमीनो अम्ल को राइबोसोम तक पहुंचाने का काम, और आरआरएनए का काम है राइबोसोम पर पाया जाता है जो प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है। न्यूक्लिक अम्ल को खोज न्यूक्लिक अम्ल को खोज फ्रेडरिच मीसर ने अठारह सौ अड़सठ में की थी। गुणसूत्र की अनुवांशिकता का वाहक कहते हैं, जीन भी क्रोमोसोम का एक भाग होता है। यहाँ देखिए फ्रेडरिच मीसर ने, इन्होंने ही डीएनए की खोज इन्हीं के द्वारा की गई थी, फ्रेडरिच मीसर के द्वारा ही की गई थी। जीन भी क्रोमोसोम का एक भाग है। प्रत्येक गुणसूत्र में जेली के समान एक गाढ़ा भाग होता है जिसे मैट्रिक्स कहते हैं। इसे जीन की अनुवांशिक लक्षणों का वाहक कहा जाता है। यह गुणसूत्र पर स्थित है। किसी भी जीव के गुणसूत्र की संख्या निश्चित होती है जिसे हम उस जीव की पहचान कर सकते हैं। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है पता है आप लोग? तेईस जोड़ी होती है। ठीक है, मेल में होता है sex chromosome X plus Y, जिसमें पुरुष होगा और फीमेल में एक्स एक्स होगा। अब है अंतःद्रव्यी जलिका। यह पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है। इसकी खोज पोर्टर के द्वारा की गई सबसे बड़ी कोशिका अंग है। अंतःद्रव्यीय जलिका जो होती है सबसे बड़ी कोशिका अंग है। यह कोशिका द्रव तथा केंद्रक के भरे द्रव में जाल के समान फैली होती है। यह जाल परस्पर समांतर ढंग से लगी चपटी नलिकाओं का बना होता है। इसका मुख्य कार्य है बसाव और प्रोटीन संश्लेषण का काम करना। अब आगे जो विभिन्न झिल्लियों को केंद्रक झिल्ली एवं कोशिका झिल्ली आदि का निर्माण करते हैं। ईआर दो प्रकार के होते हैं, स्मूथ ईआर, वैसा ईआर जिसको राइबोसोम नहीं पाया जाता। थोड़ा सा बचा हुआ है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।